नमस्कार के साथ मैं प्रणाम ईशान जी को कर रहा हूँ। Heramba Studio में एक विशेष सौभाग्य का अवसर है कि जब हम गणेश जी के नाम से इस यूट्यूब चैनल के द्वारा सनातन परंपरा की बात करते हैं तो जो प्रसन्न मुख वाले ईशान जी हैं उनसे प्रश्न ये है मेरा कि हम प्रसन्न क्यों नहीं रहते और प्रसन्न बने रहें, इसके लिए क्या करें?
जी ये तो ये सवाल हो गया कि हम भूखे क्यों रहते हैं और भूखे ना रहें उसके लिए क्या करें। भोजन खाएंगे फिर भूखे नहीं रहेंगे। और अगर हमें प्रसन्नता चाहिए तो जैसे अगर भूख मिटानी है तो भोजन का सेवन करना पड़ेगा, उसी प्रकार से अगर प्रसन्नता चाहिए तो धन्यवाद के भाव का सेवन करना पड़ेगा। हमें बैठ के सोचना पड़ेगा कि हमें ऐसा क्या महादेव ने दिया जिसके लिए हम बहुत ज़्यादा खुश हैं और उस प्रकृति का धन्यवाद करते हैं। और जैसे एक भूखे को जब आप बहुत समय बाद खाना खिलाने की कोशिश भी करते हो तो तर्क तो ये बोलेगा कि वो खाना खा लेगा चुपचाप, लेकिन सही मायने में अगर एक व्यक्ति ने चार दिन से कुछ नहीं खाया और आप उसको खाना खिलाने की कोशिश करते हो, वो उल्टियाँ करता है, उसको दस्त लग जाएंगे, वो खाने का सेवन ही नहीं कर पाता क्योंकि अब पेट से वो खाना पचता ही नहीं। उसी प्रकार से अगर मैं एक साधारण व्यक्ति के पास जाऊं जो कि भूखा है और उसने कभी धन्यवाद का भाव उत्पन्न ही नहीं किया और मैं उसको बोलूं धन्यवाद कर महादेव का, वो क्या बोलेगा, किस बात का धन्यवाद करूं, किस बात का करूं। जैसे एक भूखे के पेट में खाना डाल रहे हो ना, वो खुद ही उल्टी कर देगा। तो एक व्यक्ति को खुशी चाहिए, लेकिन मैं कह रहा हूं धन्यवाद कर खुशी मिलेगी, बोलेगा किस बात का धन्यवाद करूं। इकोनॉमी का हाल देख लो, देश का हाल देख लो, लोगों का हाल देख लो, परिवार का हाल देख लो, बच्चों का हाल देख लो, और फिर धीरे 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 चम्मच चम्मच कर उस भूखे को खिलाना पड़ता है। चम्मच उठा के हल्का सा दलिया, ठीक तेरे पास स्वास्थ्य है, हाँ स्वास्थ्य तो है, जीवन है, हाँ जीवन तो है, सांस ले पा रहा है, हाँ श्वास तो ले पा रहा हूँ, पागल नहीं हुआ अभी तक, नहीं नहीं पागल पागल तो अभी तक नहीं हुआ, पत्नी नहीं भागी, नहीं पत्नी पत्नी है अभी भी, सब है।
और भाग भी गई हो तो भी खुश रहो कि भाग गई नहीं हो।
फिर चम्मच, फिर तो पूरा भांडा ही मुंह में डाल दिया है ना।
अच्छा ठीक है।
तो धन्यवाद का भाव हम जितना लाएंगे उतनी प्रसन्नता आएगी, बस।
तो वो ये इतनी सी बात है, जो धन्यवाद है वो हमारे जीवन में बना रहे। और ईशान जी के पास उपस्थित हूँ मैं आपके साथ में, इस बात के लिए उनका धन्यवाद करने का जो मुझे अवसर मिल रहा है।
और मैं भी धन्यवाद करता हूँ व्यास जी के साथ बात करने का मुझे मौका मिला, बहुत सज्जन है, बहुत अच्छा लगा। और इनसे बात करके ना एक एक बहुत, मैं आपको बात बताऊं, ए, थोड़ा थोड़ा टफ भी है क्योंकि हृदय खुल जाता है। और जनरली जब आप एक जर्नलिस्ट से बात कर रहे हैं आप बहुत सोच समझ के बात करते हैं क्योंकि वो चीज़ ब्रह्मांड में फैल जाती है। पर इनसे जब बात करते हैं तो ऐसा लगता है कि आप अपने परिवार के सदस्य से बात कर रहे हैं, अनाहत खुल जाता है, विशुद्धि खुल जाता है। तो अभी जो भी आदमी इनके साथ इंटरव्यू देना सोच समझ के दे, क्योंकि ये आपको जीत लेंगे और जो आपकी सच्चाई है उसको प्रकट कर देंगे अपने सभी क्रिएटर्स के सामने। So bless you and thank you so very much ji.
इसके ऐसे करना पड़ता है। धन्यवाद।
नमः शिवाय जी।